हेलो दोस्तों, आपने यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो अभी अभी आपका UP CHO यानी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का दूसरी शिफ्ट का जो भी पेपर हुआ है दोस्तों, बहुत ही आसान ये पेपर आ गया है। जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। गाइज आपने अगर यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब हो, क्योंकि जो भी मैं आंसर की लेकर आया हूँ सभी को मैं ट्रिक से कराने वाला हूँ। तो गाइज़ जल्दी से देख लेते हैं एक एक सवाल। प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करते हुए ज़रूर चलना। एक एक सवाल मैं आपको ट्रिक से करा देता हूँ। अगर आपने यह वीडियो पूरा देखा, अगले पेपर में यहाँ से कम से कम सात से आठ सवाल रिपीट करने वाले हैं। तो गाइस जल्दी से देख लेते हैं दूसरी शिफ्ट के सवाल। तो दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, तो गाइस नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए बेल को ऑल कर लेंगे ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। देख लेते गाइस क्या क्या सवाल पूछ लिए गए। तो दोस्तों पहला सवाल पूछा गया आपके दूसरी शिफ्ट में, the antiviral drug use to treat influenza. तो गाइज इस दवाई का नाम क्या है? तो इस दवाई का नाम क्या है आपका? चार ऑप्शन आपको दिए गए थे, एसी एसिक्लोवीर और आपका है ओसोल्टामिवीर या इम्यूनोवीर या जूडोविडीन। तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ओसेल्टामिवीर, यानी बी ऑप्शन जो बच्चा मार के आ गया इनका राइट आंसर चला गया। तो गाइज आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइज आपका ये भी पूछ लिया गया, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस कंपनी को पंद्रह सितंबर से पहले नए आयकर फाइलिंग पोर्टल पर सभी गड़बड़ियों को ठीक करने का निर्देश दिया है? तो गाइज ये है कंपनी इन्फोसिस, यानी सी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। अगला सवाल भी देख लेते हैं गाइज। एक सवाल गाइज आपका ये पूछा गया, the vaccine preventable disease that are caused by droplet infection are all except. तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा पोलियो, यानी डी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, which of the following is a blood borne disease. Blood borne disease, तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा हेपेटाइटिस सी, यानी बी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा।
उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक करेंगे। मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए आप लोग नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को आप लोग ज्वाइन कर रहे होंगे। ठीक है गाइस, सब्सक्राइब कर लेंगे सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए। देख लेते गाइस अगला सवाल। एक सवाल आपसे ये भी पूछा गया, टोक्यो ओलंपिक में भारत की कांस्य विजेता पुरुष हॉकी टीम का हिस्सा रहे खिलाड़ियों के सम्मान में किस राज्य ने 10 स्कूलों का नाम बदला है? तो गाइस ये है पंजाब, यानी सी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। दोस्तों उम्मीद करता हूँ लाइक करते रहेंगे और चैनल को ज्वाइन करते रहेंगे। एक सवाल ये पूछा गया, किस आईआईटी ने भारत का पहला स्वदेशी मोटर चालित व्हील चेयर वाहन नियो बोल्ट नाम से इसे लॉन्च किया है? तो तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा आईआईटी मद्रास, यानी बी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये पूछा गया, बार्क इंडिया के नए सीईओ के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो गाइस इनका नाम है नकुल चोपड़ा, यानी सी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, उभरते सितारे फंड किसके द्वारा स्थापित किया गया? तो गाइज ये किया गया दोनों बैंक के द्वारा, सिडबी और एग्जिम बैंक के द्वारा। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा, सी ऑप्शन। ठीक है, अगला सवाल भी देख लेते हैं गाइस क्या पूछा गया। तो दोस्तों एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, क्या पूछा गया, 24, 32 और 40 का एलसीएम निकालिए। तो गाइस 24 के फैक्टर करेंगे पहले, आठ तीये चौबीस, बत्तीस के फैक्टर करेंगे, ये करेंगे, इसे लिख देंगे आप लोग क्या, एक काम करते हैं आप लोग इसको लिख लो, 8 को लिख लो 2 की पावर 3 गुणा 3, 2 की पावर 5 32 हो जाएगा, 40 क्या होगा, ये हो जाएगा आपका 2 की पावर 3 इंटू 5। तो गाइज इसमें से कॉमन पार्ट निकाल लेंगे, वही आपका एलसीएम हो जाएगा, जो कॉमन पार्ट होगा वही एलसीएम हो जाएगा इस सवाल का। तो गाइज 2 की पावर 3 यहाँ पर भी है, इसे क्या लिख देंगे, 2 की पावर 3 2 की पावर 2। तो 2 की पावर 3 यहाँ पर भी है, 2 की पावर 3 यहाँ पर भी है, तो कॉमन पार्ट क्या हो जाएगा, 2 की पावर 3। तो दोस्तों इसका एलसीएम क्या आएगा निकल के, 8। 8 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है गाइस, प्लीज़ लाइक करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए। पेपर बहुत आसान था, 100% आपका सिलेक्शन हो जाएगा अगर आपने वीडियो पूरा देखा। देख लेते गाइस अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपसे ये भी पूछा गया, 60, 45 और 24 का एचसीएफ बताओ, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बताओ। तो गाइस आप लोग खुद देखो, यहाँ पर देखो आप लोग, साठ को क्या लिख सकते हो, बीस तीये साठ। पैंतालीस को क्या लिख सकते हो, पंद्रह तीये पैंतालीस। चौबीस को क्या लिख सकते हो, आठ तीये चौबीस। तो दोस्तों छोटे से छोटा फैक्टर कॉमन क्या है, तीन। तो दोस्तों जो इसका एच सी एफ आएगा वो आएगा तीन। तो दोस्तों तीन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा, तीन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। सबसे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है इसमें, तीन। तो दोस्तों आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो दोस्तों एक सवाल ये भी बहुत आसान पूछा गया, यदि ए बी का अनुपात ये है, बी सी का ये है, तो ए बी सी का अनुपात क्या होगा। देखो गाइस, ए और बी का अनुपात कितना दिया गया है, दो अनुपात तीन, ठीक है, यहाँ पे सी भी लिख लो। और बी और सी का कितना दिया गया है, पाँच अनुपात नौ। तो क्या यहाँ से देखने से क्या पता चला, इसका कॉमन पार्ट क्या है, बी है कॉमन पार्ट। तो क्या करेंगे, जो ये तीन है इस तीन की गुणा तो होगी नीचे, जो ये पाँच है पाँच की गुणा होगी ऊपर, ठीक है। अब इसको लिखो आप, पाँच दूनी दस, पाँच तीये पंद्रह, नीचे भी क्या आएगा, तीन पंजे पंद्रह, ये वाला तीन नम सत्ताईस। तो गाइस जब इसका कॉमन पार्ट आप एक बार लिखोगे तो क्या आएगा, दस अनुपात पंद्रह अनुपात सत्ताईस। तो गाइस यही सवाल का राइट आंसर हो जाएगा, ए बी और सी का अनुपात हो जाएगा दस अनुपात पंद्रह अनुपात ट्वेंटी सेवन। तो दोस्तों आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आपके गणित के सवाल तीन चार सवाल पूछे गए, वो भी काफ़ी आसान पूछे गए, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग वीडियो को लाइक कर रहे होंगे और चैनल को आप लोग ज्वाइन कर रहे होंगे। सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए, मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए चैनल को ज्वाइन कर लेंगे सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए, ठीक है गाइस। बढ़ लेते हैं आगे। एक सवाल गाइस आपका ये पूछा गया, एक्स का अनुपात दिया गया है, इसकी वैल्यू पूछी है। तो गाइस क्या करेंगे, देखो यहाँ से क्या पता चला, पाँच एक्स माइनस तीन वाई, इसकी वैल्यू बतानी है। और यहाँ से देखने से क्या पता चला, एक्स बटे वाई छः बटे पाँच, एक्स की वैल्यू है छः, वाई की वैल्यू है पाँच। तो क्या करेंगे, पाँच में छः की गुणा करेंगे पहले तो एक्स की वैल्यू पाँच छंग तीस प्लस तीन पंजे पंद्रह, ठीक है, नीचे क्या आएगा, तीस माइनस तीस माइनस पंद्रह। तो गाइज ऊपर आ जाएगा पैंतालीस, नीचे आएगा क्या, पंद्रह।
तो पंद्रह तीन पैंतालीस, तीन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा थ्री। तो दोस्तों आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे, थ्री इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो गाइज एक सवाल यह अर्थमेटिक का पूछा गया, जब एक संख्या में पचास बढ़ाया जाता है तो वह स्वयं का एक सौ चार परसेंट हो जाती है, तो वह संख्या क्या होगी? तो गाइज जब किसी संख्या में आप पचास बढ़ाओगे वो एक सौ चार परसेंट हो जाती है स्वयं की, तो एक सौ चार परसेंट ऑफ एक्स, तो ये आ जाएगा नीचे हंड्रेड। तो दोस्तों जब आप इसको सोल्व करोगे, इसकी गुणा यहाँ पर करोगे तो एक्स की वैल्यू आएगी लिखट के यहाँ से बारह सौ पचास। तो दोस्तों ये सवाल का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। तो गाइज आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। ठीक है गाइज, बारह सौ पचास आपका राइट आंसर चला जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक कर लिया होगा। ठीक है गाइज, पेपर आपका आसान था, लाइक कर देंगे, चैनल को ज्वाइन कर लेंगे। ठीक है गाइस, बहुत बेहतरीन तरीके से मैंने सारे सवाल आपको करवा दिए हैं। ठीक है गाइस, ज्वाइन कर लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करके जरूर जाएंगे। ठीक है गाइस, वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।